नमस्कार दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ किस तरह से काम करती हैं और कितनी लापरवाही से काम करती हैं, इसका जीता जागता प्रमाण है संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद। 15 अगस्त को पाकिस्तान सरकार सुरक्षा परिषद की एक कमेटी को पत्र लिखती है कि HafizSaeed के जो बैंक खाते सील किए गए हैं, उनको अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित किए जाने के बाद उसकी वजह से उनके परिवार का गुजारा मुश्किल हो गया है। यानी लत्ते कपड़े ख़रीदने हैं, खाना, ये सब चीज़ें जो ज़रूरतें हैं परिवार की, उसके लिए संकट खड़ा हो गया है। उसका जो बैंक खाता रेजुलेशन बारह सौ सड़सठ के तहत सीज़ किया गया है, उस खाते में 11 लाख से कुछ ऊपर रुपए जमा हैं और अगर उसको खोलने की इजाज़त नहीं मिली तो उनके परिवार के सामने भरण पोषण का संकट खड़ा हो जाएगा। और ताज्जुब की बात यह है कि यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल की उस कमेटी ने पाकिस्तान सरकार को HafizSaeed का वो अकाउंट ओपन करने के आदेश दे दिए, यानी उससे यूएन का प्रतिबंध हटा लिया गया। इसी तरीके से तीन दूसरे खाते भी ओपन कर दिए गए, उनसे सीज हटा ली गई। HafizSaeed कौन है ये बताने की ज़रूरत नहीं है। मुंबई के हमलों में छः अमेरिकियों समेत 160 से ज़्यादा लोग मारे गए थे और तीन दिन तक केवल मुंबई नहीं दहली थी, पूरी दुनिया तक उसकी गूंज गई थी। और जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकवादी हमला हुआ था, जिसमें अलकायदा का हाथ था, जिसमें ओसामा बिन लादेन का हाथ था, उसके बाद जिन आतंकवादी संगठनों को अमेरिका सरकार ने प्रतिबंधित किया था, उनमें lashkaretaiba भी था, जिसको HafizSaeed चलाते थे। और जब इस आतंकवादी संगठन पर अमेरिका की और यूएन की तरफ से पाबंदी लग गई तो HafizSaeed ने जमात उद दावा नाम से एक नया संगठन खड़ा कर दिया और उसके ज़रिए भारत में आतंकवादी वारदातों को अंजाम देना शुरू कर दिया। HafizSaeed को कौन शह देता है, कौन प्रश्रय देता है, कितना फंड उसके पास आता है, किन किन देशों से आता है, किन किन संस्थाओं से आता है, ये बात किसी से दबी छिपी नहीं है। जो व्यक्ति अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमले में सहायक रहा हो, जिस व्यक्ति ने अपने संगठन के ज़रिए मुंबई पर अटैक कराया हो, जो भारत के दूसरी आतंकवादी वारदातों में शामिल रहा हो, उसके संगठन के लोग शामिल रहे हों, उस व्यक्ति के पास अलग अलग देशों से और संगठनों से कितनी दौलत आती होगी, कितना फंड आता होगा, ये बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब भारत की शिकायत पर, अमेरिका की पहल पर उसे अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित किया गया और इसके खाते सीज किए गए, तो पाकिस्तान सरकार को परेशानी होने लगी, वहाँ की सेना को, आईएसआई को परेशानी होने लगी, क्योंकि संभवतः ये और उससे जुड़े हुए दूसरे खातों में ही टेरर फंडिंग होती है और इस मामले की जांच चल रही है। इसके बावजूद अगर सिक्योरिटी काउंसिल की कमेटी ये दलील देते हुए उसका खाता खोलने की इजाज़त दे देती है कि जो समय सीमा उसने तय की थी ऑब्जेक्शन के लिए, किसी ने ऑब्जेक्शन नहीं किया है, इसलिए हम उसका और तीन दूसरे लोगों का अकाउंट खोल रहे हैं, सीज़ उठा रहे हैं, उससे प्रतिबंध उठा रहे हैं, ये कितनी बचकानी लगती है। और इससे ये भी पता लगता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संस्थाएं हैं जिनकी जिम्मेदारी है कि इस तरह की आतंकवादी जमातों पर मुश्कें कसी जाएं, प्रतिबंध लगाए जाएं, उनको अलग थलग किया जाए, वही कितनी रहमदिली दिखाती हैं इन आतंकवादी संगठनों पर। भारत बहुत लंबे समय से ये मांग करता रहा है कि यूएन आतंकवाद की परिभाषा तय करे। कितने ताज्जुब की बात है कि इस दुनिया के अधिकांश देश आतंकवाद से पीड़ित हैं, आतंकवादी हमलों से पीड़ित हैं, यहाँ तक कि अमेरिका भी पीड़ित रहा है, लेकिन यूएन ने आज तक आतंकवाद की परिभाषा ही तय नहीं की है। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि ये संस्थाएं किस तरह से काम करती हैं। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल, इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो शेयर करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आने वाले वीडियो, उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।